दुरुग जिले की अमलेश्वर थाना शेतर अंतरकरत युवक की मौत के मामले को सुलजाते हुए पुलिस ने मृतक की माँ और भाई को गिरफतार कर लिया घटना दिवस को मृतक लोकेश्वर प्रसाज शराब पी कर घर आया और खाने को लेकर अपनी मा संतोशी ठाकूर से गाली गलज कर सबजी बनाने के लिए रखी कढ़ाई को आंगन में फेक दिया जिसके बाद उसकी माँ और मितक के बीज जोमा जटकी होने लगी इस बीज मितक की माँ ने मितक के गले को पकड़ कर जमीन पर पटक कर गला दबा दिया और उसे मरह हुआ समझ कर अपने छोटे पुत्र सतीष ठाकूर के साथ मिलकर कमरे में सुला कर वभाविक मौत हो जान से सतीष ठाकूर अपने भाई लोकेश्वा ठाकूर के मौत होने की सुचना देकर आये थे जिस पर से ठाने में मर्ग कायम कर पीम करवाया गया था पीम रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि उसकी गला दबाकर मौत हत्या की गई है जिस पर से वरिष्ट अधिकारियों को इसक कड़ाई से पुस्ताच किया गया जिसमें मृतक की मा संतोशी ठाकूर और उसके भाई सतीष ठाकूर से पुस्ताच करने पर उनके द्वारा अपरात कभूल किया गया उनके द्वारा बताया गया कि घटा दिनांग को खेट से आने के पस्चाथ उसका भाई उसका बेटा ल लेकिन उस दौरान किसी को पता ना चले इसलिए इनों दोनों मिलकर उसे घर के कमरे में लिटा दिये थे और पुना खेट चले गया थे खेट से आने के पस्चाद चाय पीने को लेकर नहीं उठ रहे करके आसपास हल्ला करके लोगों को बुलाए जिनके दोरा मृत होना बताए जाने से अगले दिन आकर ठाने में मर्ग कायम कराए